1992 में जब राम मंदिर मुव्मेंट अपने पीक पे था उस समय अजमेर में जहादी दरिंदे हमारी बेटियों को फसा रहे थे अजमेर में 1992 में सव से ज़ादा हिंदू बेटियों के साथ बलातकार हुआ था और दुख इस बात का भी है अब जब फैंसला आया है 32 साल के बाद तो किसी भी वहसी दरिंदे की 100% संपत्ति जपत नहीं हुई किसी भी वहसी दरिंदे को फांसी नहीं हुई और किसी भी वहसी दरिंदे की citizenship खतम नहीं हुई नागरिकता भी खतम नहीं बत्तिस साल के बाद फैंसला आया है इसलिए मैं बार-बार कहता हूं हमारा कानून घटिया है हमारी पुलिस बिवस्था सड़ चुकी है हमारा इन्वस्टिगेशन का तरीका सड़ चुका है हमारी न्याईक बिवस्था सड़ चुकी है हमारे कानू कानून लचर हैं बहुत ही कमजोर हैं हमारे कानूनों से खौफ नहीं पैदा होता राम मंदिर का मुमेंट पूरा पीक पे था और वो जहादी दरिंदे स्कूल की बच्चियों को एक एक करके टार्गेट कर रहे थे पांच दस बीस पंद्रह पचास नहीं सव से जादा बच्चियों को उन्होंने अपने टार्गेट में लिया और सबसे बलातकार किया उनको धमकाया उनको उनके वीडियो बना लिये उनको ब्लैक मेल करते रहे वी का मतलब कल को कोई और सरकार आई तो 14 साल बाद उनको बरी कर देगे और यह फैस अब यह भी डिस्टिक कोट का हैए बत्तीस साल के बाद वैस्टिक कोट का आई है अभी वह अपील करेंगे है कोर्ड में जाए दश साल मकॉद्म कोद्म वहां चलेगा 42 साल हो नेशन वन पुलिस कोड की ज़रूरत है पुलिस चार्टर लागू करने की ज़रूरत है कि आपका अगर आपने फाइयार किया तो आपको एक महीने के अंदर जांच पूरी करनी है मुकदमा इसलिए लंबा चलता है कि इन वहसी दरिंदों ने जूट का सहरा लिया इन वहसी दरिंदों ने जूटे गवा तयार किये अपने जूटे कागज बनाए जूटे मेडिकल सर्टिफिकेट बनाए सबको जूटा अपना एफिडेविट फाइल किया लेकिन की सजा नही 1992 में बलातकार किया और 2024 में जाके फैंसला आ रहा है मुकदमे को 32 साल तक लंबा खिसते रहे जुडिशल रिफॉर्म नहीं जुडिशल चार्टर हमारे पास नहीं है एक युनिफॉर्म जुडिशल कोड नहीं है जहां देश के सभी जजों के लिए बडारा गाइडलाइन हो कि आपको अगर हत्या का मुकदमा है तो 10-15 डेट में खतम करना बलातकार का मुकदमा है तो आपको 15-20 डेट में खतम करना लंबी लंबी बनबी तारीक नहीं देनी है कोई maximum आपको 2-2 हपते की तारीक देना है साल भर में 52 हपते होते हैं, अगर 2-2 हपते पे तारीक दिया जाएं, तो भी 26 तारीख पढ़ेगी साल भर के अंदर. और कोई भी केस हो, हत्याका हो, मर्डर हो, बूटल मर्डर हो, टुकडे करके मारा हो, कोई भी केस एक साल के अंदर डिसाइड हो सकती है क्योंकि एक साल में अगर हम 15-15 दिन पर तारीख दे तो 26 तारीख पड़ती है और कोई भी केस डिसाइड करने के लिए 26 तारीख परियाप्त होती है इन वहसी दरिंदों ने सारे जूठे गवाही कठा कर लिए और वो जूठी गवाही क्यों उन्होंने दिया क्योंकि जूठी गवाही देना अपराद नहीं है इन वहसी दरिंदों ने जूठे एफिडेविट फाइल किये क्योंकि भारत में परजरी गंबीर अपराद नहीं है भारत में cheating गंभीर अपराद नहीं है भारत में fraud गंभीर अपराद नहीं है भारत में फोरजरी करना गंभीर अपराद नहीं है भारत में परजरी करना गंभीर अपराद नहीं है न जूट बोलना गंभीर अपराद है न जूटी जाच करना गंभीर अपराद है न जूटा दरिंदों ने जूढ़े काखस तयार किये अपने बचाओ के लिए क्यों कि भारत में जूटा डॉकुमेंट बने वाना अपराध ही नहीं है आप जूटा अधार बनावा लीजिए जूटा राशन कार बना लीजे जूठा ड्राइविंग लाइसेंस बना लीजे जूठा बर सर्टिफिकट बना लीजे आपकी उमर 30 साल की है आप अपनी उमर 18-17 साल दिखा लीजे जूठे कागज की जरीए कोई गंबीर अपराधी नहीं है इन वैसी दरिंदों ने खुब जूठे कागज भी त यार कर लिए कि पैसा इनके पास था और सबसे बड़ी बात ये यह अजमेर के जो दरिंदे पकड़े गए यह एक किसी एक दरगा से भी इनका कनेक्शन है यह सब कोई ऐसे नहीं कि फूट पाथ वाले थे यह जितने वहसी दरिंदे पकड़े गये हैं यह कोई फूट पाथ को चुना जो सवसे ज़्यादा बच्चियों का बलादकार किया उसमें 100% हिंदू लड़किया थी इसका मतलब कि जब 1990 में राम मंदिर मूमेंट पीक पे था उसका बदला लेने के लिए उन्होंने लड़कियों को टार्गेट किया जब देख रहे थे कि राम मंदिर पूरे द साल के बाद डिस्टी कोड का फैसला रहा है उसमें भी कानून ऐसा घटिया कि किसी वहसी दर इंद्रों का आजीवनकारावा किसी वहसी में ऐसे सौसो बच्चियों का बलादकार नहीं होता कभी अमेरिका में हमने नहीं सुना कि किसी एक गैंग ने सौस ज़्यादा बच्चियों का बलादकार किया कभी जापान में नहीं सुना कि किसी गैंग ने सवस्यादा बच्चियों का बलातकार किया यह भारत में हो रहा है क्योंकि हमारी पुलिस ब्यवस्ता सड़ चुकी है हमारी न्याइक ब्यवस्ता सड़ चुकी है और हमारे कानून महा घटिया है हमारे देश में कानून का खौफ नहीं है चार्टर लागू किया होता तो यह फाइयार करने के एक महिने के अंदर जांशपूरी हो जाती अगर हमने जुडिशल चार्टर लागू किया होता कि जड़ साहब के लिए साल भर के अंदर फैंसला देना अनिवार है तो 92 में बलादकार हुआ और 93 में इनको सजा हो जाती 93 में इनको सजा हो जाती है अगर हमने कठोर कानून बनाया होता कि प्लांड वे में रिलिजन के अधार पे अगर बलादकार करोगे तो किवल फांसी होगी अगर रिलिजन के अधार पे रिलिजन धर्म देख के अगर बलादकार किया है हेट क्राइम किया है अगर वास्त ये देख के बलादकार किया है कि हाँ ये हिंदू है इसलिए बलादकार कर रहे है ऐसे लोगों को फासी होनी चाहिए और अगर फासी नहो तो अंतिम सांस तक जेल में रखने की बेवस्था होनी चाहिए और इनकी नागरिक तक खतम होनी चाहिए इनके घ़र पे बुलडोजर चलाने की जजरूत नहीं है इनके घर को निलाम कर देना चाहिए और निलामी के बाद जो पैसा बचे वो पीडित के परिवार को देना चाहिए बुल्डोज़ चलाने से खौफ नहीं पैदा होगा खौफ तब पैदा होगा जब कानून कठोर होगा सजा जल्दी होगी और यह बलातकार तब रुकेगा जब यह जो मुगलिया स्कूल चल रहे हैं जो नफरत सिखाते हैं यह जो विदेशी स्कूल चल रहे हैं नफरत वाली यह बंद होगे इसलिए मैं मानिप धानमंत्री से निवेदिन कर रहा हूँ भारत में मुगलिया स्कूलों को बंद करिए भारत में यूनिफॉर्म एजूकेशन सिस्टम लागू करिए यह गुलामी के पुलिस बेवस्था खतम करिए भारत में यूनिफॉर्म पुलिस कोड लागू करिए यह गुलामी की प्रसासनिक बेवस्था खतम करिए भारत में यूनिफॉर्म एड्मिस्टिट्रिट्य कोड लागू करिए यह गुलामी की नियाइक बेवस्था को बदलिए भारत में यूनिफॉर्म जूड मैपिंग जरूरी होना चाहें और जूट को गम्बिर अपराद गोसित करिए क्योंकि ये चाहे नसा तसकर हैं चाहे मानो तसकर Chuckéta ice जिहादी हैं चाहे उन्ण्मादी हैं चाहे हत्यारे हैं चाहे बलातकारी अल्टीमेट्ली ये जूठा कागस बनवाते हैं जूटे डाकुमेंट बनवाते हैं जूटा हेल्थ सर्टिफिकट बनवाते हैं और वो इसलिए बनवाते हैं क्योंकि वो गंभीर अपराद नहीं है यह जूटे गवा खड़े कर लेते हैं जूटा एफिडेविट फाइल करते हैं सब कुछ जूट करते हैं वकील को भी पता है यह कुछ कह रहा है जूटा है जस साब को भी पता है यह जो कुछ पिटीशन में लिखा है जो कुछ एविडेंज देर college फिर भी जसाब भी कुछ नहीं करते क्योंकि हमारे एक किरिमिनल कोड में जज नहीं दिया कि वो इसको कॉगनिजन्स ले सके और सबसे बड़ी बात यह हमारे देश में सजा कांजेक्टिब नहीं हो रही है अगर पांच धाराओं में आदमी दोसी है तो पांचो धाराओं की सजा अलग अलग चनी चाहिए जैसे अमेरिका में होता है अगर कोई आदमी पांच धाराओं में दोसी है और एक धारा में पांच सल्ग सजा है तो उसको पचिस सल्ग सजा होती है हमारे देश में पांच धारा में दोसी है और एक धारा में पांच सल्ग सजा है तो टोटल पांच सल्ग सजा होती है ये बंद होना चाहिए, ये जो concurrent हम sentence देते हैं, concurrent सजा देते हैं, ये बंद हो, सबको consecutive सजा हो, और सबसे बड़ी बात ये, नार्को पॉलिग्राफ बेन मैपिंग जरूर मैंडेटी हो, पुलिस चार्टर लागू हो, जुडिसल चार्टर लागू हो, सिटिजन चार्टर लाग हो, तब जाके कानून का खौफ पैदा होगा, नहीं तो जब तक कानून का खौफ नहीं होगा, ये बलातकार नहीं रुकेगा.